नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपकी पसंदीदा क्लास आ गई है जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम करते हैं रिवीजन। कहीं से पढ़िए, रिवीजन बहुत ज़्यादा जरूरी है। तीस साल से बार बार पूछे गए क्वेश्चनों को हम वन लाइनर के फॉर्मेट में रिवीजन कराते हैं जल्दी जल्दी, और आपको पसंद आता है, आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है। जितने भी मैं वीडियो आपको रिवीजन वाले वीडियो लेकर आता हूं, आपका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा होता है। तो प्लीज़ सोने से पहले इसको अच्छे से याद कर लीजिए, रिवीजन कर लीजिए, कॉन्फिडेंस आता है यदि आपसे बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। कहीं से भी पढ़िए, चाहे कोचिंग से पढ़िए, किसी यूट्यूब चैनल से पढ़िए, सेल्फ स्टडी करिए, रिवीजन जरूर किया कीजिए हमारे इन वीडियो को देखकर, क्योंकि इसमें कम समय में आपको ज़्यादा क्वेश्चन करा देते हैं। करें स्टार्ट बिना देर किए हुए, प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। वह मुगल बादशाह जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ कौन था? तो औरंगजेब वह मुगल बादशाह था जिसका दो बार राज्याभिषेक हुआ। ध्वनि की इकाई क्या है? तो ध्वनि की इकाई होती है डेसिबल, और डीबी इसका सिंबल होता है ध्वनि की इकाई का। प्रतिभूति घोटाले से एक बैंक बंद हुआ था, वो कौन सा बैंक था? तो प्रतिभूति घोटाले से बंद हुआ था आपका बैंक ऑफ कराड। मध्याह्न भोजन हेतु प्रबंध तथा वित्तीय व्यवस्था कौन करता है? तो मध्याह्न भोजन जो स्कूल में चलता है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसकी व्यवस्था की जाती है। ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी क्या थी? तो दिल्ली के पहले भारत की राजधानी थी कलकत्ता या कोलकाता। आपको कमेंट करके बताना है, इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूं, बुक में दिया है, पढ़ा होगा आपने। आपको बताना है कि दिल्ली भारत की राजधानी किस वर्ष बनी थी। कमेंट करके बताइए दिल्ली भारत की राजधानी किस वर्ष बनी थी। ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो दादा भाई नौरोजी, ये सबसे पहले भारतीय थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुने गए थे। तंतु प्रकाश की संचार में संकेत प्रभावित प्रवाहित होता है, तो तंतु प्रकाश की मतलब आपकी फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर जो होती है, प्रकाश तरंग के रूप में ऑप्टिकल फाइबर के अंदर संचार होता है, याद रखिएगा। भाषा जिसे कंप्यूटर समझता है वह निष्पादित करता है, कौन सी भाषा कहलाती है? तो इस ऐसी भाषा को कहा जाता है मशीनी भाषा, याद रखिएगा। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय जैविक उद्यान ये नई दिल्ली में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस ये उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। इंडिया विजन 2020 तैयार किया गया था, तो इंडिया विजन 2020 ये डॉक्टर एस पी गुप्ता समिति के द्वारा तैयार किया गया था। भारत में स्वपोषित स्वसंपोषित विकास का उद्देश्य सर्वप्रथम अपनाया गया था, तो स्वसंपोषित विकास का उद्देश्य चौथी पंचवर्षीय योजना में अपनाया गया था। सीरा अति उत्तम कच्चा माल है, तो सीरा जो है ये पावर एल्कोहल के लिए अति उत्तम कच्चा माल है। सर्व प्राचीन सेल समूह की आयु आंकी जाती है, तो यूरेनियम लेड विधि के द्वारा सर्व समूह प्राचीन सेल की जो है आयु आंकी, आंकी जाती है। सेंसेक्स, बीएसई, निफ्टी और सेप्स, इनमें से कौन सा अप्रासंगिक है? तो सेंसेक्स, बीएसई और निफ्टी ये सभी शेयर मार्केट से संबंधित है। सेप्स अप्रासंगिक है, ये सेंसेक्स, बीएसई, निफ्टी ये हमारे यहाँ के शेयर मार्केट से संबंधित है।
बड़ोदरा प्रसिद्ध है तो बड़ोदरा पटोला सिल्क के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहां पर स्थित है? तो दलहन शोध संस्थान ये कानपुर में स्थित है। कौशल नामक प्रजाति है तो कौशल नामक प्रजाति ये मूंगफली की प्रजाति है। भारत की कहवा की खेती का क्षेत्र सर्वाधिक कहां पर पाया जाता है? तो कहवा या कॉफी कर्नाटक में सर्वाधिक होती है, याद रखिएगा। शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर बना हुआ है? तो शिव समुद्रम जलप्रपात ये कावेरी नदी पर बना हुआ है। प्रसिद्ध कंदरिया महादेव मंदिर कहां पर स्थित है? तो कंदरिया महादेव मंदिर मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो मुस्लिम लीग का सबसे पहला अध्यक्ष थे आगा खां। चोल शासक जिसने श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त की, तो राज राज प्रथम इन्होंने श्रीलंका के उत्तरी भाग को भी जीत लिया था। रोमन बस्ती कहां से हुई है, कहां से शुरू हुई है? तो रोमन बस्ती ये अरिकमेडु आपने सुना होगा, यहां से शुरू हुई है। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहां पर स्थित है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र जो है ये गाजीपुर में स्थित है। मध्य प्रदेश में कीटनाशक उद्योग हेतु प्रसिद्ध है तो भोपाल प्रसिद्ध है कीटनाशक उद्योग हेतु। और आपको पता हुआ, पता भी होगा कि भोपाल गैस कांड भी हुआ था जो है मध्य प्रदेश के भोपाल राजधानी में। कब हुआ था सन बताइए कमेंट करके, बहुत बार पूछा गया है। मिथाइल आइसोसाइनेट गैस निकली थी उससे एम आई सी मिक गैस भी कहते हैं उसको। कमेंट करके बताइए कब हुआ था भोपाल गैस त्रासदी। टर्की स्थित है तो टर्की काला सागर और भूमध्य सागर के मध्य में टर्की स्थित है। एट बिटों के समूह को क्या कहा जाता है? तो कंप्यूटर में आपने पढ़ा होगा एट बिट बराबर होता है एक बाइट, एट बिट बराबर वन बाइट। मानस नदी किसकी सहायक नदी है? तो मानस नदी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई? तो एसएसबी आपने सुना होगा शॉर्ट फॉर्म में, एसएसबी या सीमा सुरक्षा बल 1965 में इसकी स्थापना की गई। भारत में संविधान का अधिरक्षक कौन है? तो भारत में संविधान का अधिरक्षक भारत के उच्चतम न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट को माना जाता है। बारदौली सत्याग्रह 1928 का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदौली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा। भारत का सर्वप्रथम किसान आंदोलन कौन सा था? तो बिजौलिया आंदोलन भारत का सबसे पहला किसान आंदोलन था। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किसने किया था? तो एन जी रंगा ने महात्मा गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया था, चंपारण सत्याग्रह का। हैरी पॉटर उपन्यास में कार्नेलियस फज कौन था? तो कार्नेलियस फज ये जादूगरों का मंत्री था हैरी पॉटर उपन्यास में। सी फोर पौधा कौन सा होता है? तो सी फोर ये मक्के के पौधे की प्रजाति है। हरित बाल रोग पाया जाता है तो बाजरे के अंदर हरित बाल रोग पाया जाता है। भारत में केसर का वाणिज्यिक स्तर पर उत्पादन कहाँ पर होता है? तो केसर जो है उगाई जाती है वाणिज्यिक रूप में, मतलब कॉमर्शियल बेचने के रूप में। जम्मू कश्मीर बहुत भव्य तरीके से जो है वहां पर उगती है, केसर होती है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलने पर क्या होगा? तो कमरे का, कमरे में रखा फ्रिज का दरवाजा खोल देंगे तो कमरा अंततः गर्म हो जाएगा थोड़ा। सोना, लोहा, प्लेटिनम और टंग, <clears throat> टंगस्टन में से सबसे कठोर धातु कौन है? तो इन चारों में से सबसे कठोर धातु है आपकी प्लेटिनम। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? तो विक्टोरिया जलप्रपात ये जाम्बेजी नदी पर बना हुआ है, जाम्बेजी, जाम्बेजी नदी से संबंधित है। भारत में अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला पहला प्रथम गांव रामपुरा कहां स्थित है? तो रामपुरा ये सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला पहला गांव था भारत का, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। नीति निदेशक तत्व क्या है? तो नीति निदेशक तत्व जो है ये समान नागरिक संहिता से संबंधित हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो वर्ष 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे पहला विभाजन हुआ था। चार अश्वमेधों का संपादन किसने किया था? तो चार अश्वमेधों का संपादन प्रवरसेन प्रथम ने किया था। प्राचीन भारत में नियमित रूप से सोने के सिक्के किसने चलाए? तो कुषाणों के द्वारा नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए गए थे प्राचीन भारत में। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहां पर स्थित है? तो देहरादून में भारतीय पेट्रोलियम संस्थान स्थित है। दिल्ली सल्तनत किस राजा ने, दिल्ली सल्तनत के किस राजा ने सुल्तान की उपाधि नहीं ली थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान की उपाधि नहीं ग्रहण की थी। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके काल में थी? तो शिवाजी के काल में थी अष्ट प्रधान मंत्री परिषद। किस पौधे में फूल नहीं होता? तो फर्न नामक पौधे में फूल नहीं होता है। बाथ पार्टी कहाँ की प्रमुख पार्टी है? तो बाथ पार्टी ये इराक की फेमस पार्टी है, प्रमुख पार्टी है। प्रसिद्ध पेट्रोनस टावर कहाँ पर है? तो पेट्रोनस टावर ये आपका कुआलालंपुर में है। रेड क्रॉस की स्थापना किसने की? तो हेनरी ड्यूनांट ने रेड क्रॉस की स्थापना की थी। फील्ड मार्शल रोमेल किस देश के थे? तो फील्ड मार्शल रोमेल ये जर्मनी के थे। भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा है तो बुलंद दरवाजा भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा है। तिहत्तरवें संशोधन उन्नीस सौ बानवे के बाद पहला राज्य जहां पंचायती राज संस्थाओं ने चुनाव कराए गए थे सबसे पहले, तो तिहत्तरवें संविधान उन्नीस सौ बानवे के बाद सबसे पहले मध्य प्रदेश में चुनाव कराए गए थे। गुट निरपेक्ष आंदोलन का प्रथम शिखर सम्मेलन कहां पर हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ में बेलग्रेड में हुआ था। म्यांमार किसका नया नाम है? तो वर्मा का नया नाम है म्यांमार। चीन की दीवार का निर्माण किसने कराया था? तो सी हुआंग टी ने चीन की दीवार का निर्माण कराया था। स्ट्रगल इज माई लाइफ के लेखक कौन है? तो मंडेला जी की पुस्तक है स्ट्रगल इज माई लाइफ. वयस्क मानव में रुधिर की रचना कहाँ होती है? तो वयस्क मानव में रुधिर की रचना आपकी अस्थि मज्जा के अंदर होती है, अस्थि मज्जा में होती है। छोटी माता चिकन पॉक्स किसके द्वारा पैदा की जाती है? तो छोटी माता चिकन पॉक्स डीएनए विषाणु के द्वारा पैदा की जाती है। नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किया गया? तो नोबेल पुरस्कार 1901 में आरंभ किए गए। गोवा किस नदी के किनारे है? तो मांडवी नदी या मांडोवी नदी के किनारे है गोवा।
भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे? तो सबसे पहले क्रिकेट कप्तान बने थे सी के नायडू जी। किसकी उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है? तो क्लोरोफिल के कारण पत्तियों की उपस्थिति, पत्तियों का रंग हरा होता है। शांति निकेतन की स्थापना किसने की? तो रविंद्रनाथ ठाकुर जी ने या रविंद्रनाथ टैगोर जी ने शांति निकेतन की स्थापना की थी। नेत्रदान में क्या दान किया जाता है? तो नेत्रदान में आंखों का कॉर्निया दान किया जाता है। बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरोध के लिए दिया जाता है? तो यक्ष्मा या टीबी के रोग के प्रतिरोध के लिए बीसीजी का टीका दिया जाता है। विटामिन बी तथा सी जल में विलय है या नहीं? तो विटामिन बी और सी ये दोनों ही जल में विलय हैं। आधुनिक हिंदी का जनक किसे माना जाता है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को आधुनिक हिंदी का जनक माना जाता है। हिंदी कब से संघ की राजभाषा है? तो हिंदी जो है उन्नीस सौ उनचास से संघ की राजभाषा है। मृदंग क्या है? तो मृदंग दो मुंह वाला जो ढोल होता है उसको मृदंग कहा जाता है। भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? तो 1905 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले जी ने भारत सेवक समाज की स्थापना की। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? तो सिद्धार्थ भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर है। लाला लाजपत राय किसके विरुद्ध पुलिस बर्बरता के शिकार हुए थे? तो साइमन कमीशन के विरुद्ध पुलिस बर्बरता के शिकार हुए थे लाला लाजपत राय जी। बौद्ध धर्म से संबंधित अर्ध गोलाकार अंत्येष्टि कहलाता है तो स्तूप बोला जाता है, जो कि अर्ध गोलाकार अंत्येष्टि होती है, बौद्ध धर्म से संबंधित होता है स्तूप, याद रखिएगा। कमेंट करके बताइए सांची का स्तूप किस राज्य में पड़ता है? सांची का स्तूप किस राज्य में है? मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या बिहार। कहां पर है सांची का स्तूप? कमेंट करके बताइए। बादशाह अकबर द्वारा दीन ए इलाही धर्म कब प्रारंभ किया गया था? तो दीन ए इलाही धर्म ये सोलहवीं शताब्दी में स्टार्ट किया गया था। हैवी व्हीकल फैक्ट्री आवाड़ी कहां पर स्थित है? तो तमिलनाडु के अंदर ये स्थित है। मोड वेट को कब लागू किया गया था? तो मोड वेट को अप्रैल 1986 में लागू किया गया था। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद दो सौ सड़सठ आकस्मिकता निधि से संबंधित है। एसो हाइट रेखा नक्शे में क्या दिखाती है? तो एसो हाइट रेखा समवर्षा युग्मन बिंदु को दिखाती हैं। एक शाकाहारी को शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस कहां से मिलता है? तो शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस दूध से मिलता है। मध्य प्रदेश सर्वाधिक मात्रा में उत्पादन करता है तो सांगवान या सागौन की लकड़ी का सबसे ज्यादा उत्पादन करता है मध्य प्रदेश। गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म कब हुआ था? तो इन दोनों का जन्म हुआ था आपका 2 अक्टूबर को। प्लास्टर ऑफ पेरिस के जमाने में प्रक्रिया अपनाई जाती है कौन सी? तो निर्जलीकरण की प्रक्रिया प्लास्टर ऑफ पेरिस के जमाने में अपनाई जाती है। चोल राजा राजेंद्र प्रथम को कहा जाता था तो गंगोई कोडन चोल राजा राजेंद्र प्रथम को कहा जाता था। टाइटैनिक की मुख्य अभिनेत्री का नाम क्या है? तो कैट विंसलेट ये टाइटैनिक की मुख्य अभिनेत्री हैं। ग्रीनविच कहां पर है? तो ग्रीनविच ये यूके इंग्लैंड में है, यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड में। नेपाल का झंडा किस रूप में है? तो दोहरे त्रिभुज के रूप में नेपाल का झंडा है।
थर्ड वर्ल्ड शब्द का प्रयोग किसके संबंध में किया जाता है? तो विकासशील देशों के संबंध में थर्ड वर्ल्ड वर्ल्ड शब्द का प्रयोग किया जाता है। तीसरा विश्व। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किसने दिया? तो नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत डार्विन के द्वारा दिया गया। अर्जुन पुरस्कार की राशि कितनी होती है? तो पाँच लाख रुपए अर्जुन पुरस्कार की राशि होती है। ताड़पीन का तेल किससे प्राप्त होता है? तो चीड़ के वृक्ष से ताड़पीन का तेल प्राप्त होता है। विलियम हॉकिंस को जहांगीर ने क्या उपाधि दी थी? तो अंग्रेज खान या इंग्लिश खान कहा था विलियम हॉकिंस को जहांगीर ने। भारत का अंतिम वायसराय, स्वतंत्र भारत का सबसे पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन, आखिरी वायसराय, स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हुआ था। भारत के सबसे कम अवधि तक प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति अटल बिहारी वाजपेयी जी के राम रिकॉर्ड है, सबसे कम पीएम रहने वाले, सबसे कम समय तक पीएम रहने वाले व्यक्ति। कमेंट करके बताइए कितने दिन के पीएम थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, कितने दिन के प्रधानमंत्री थे? देखते हैं आप में से किसको पता है, कमेंट करके बताइए। बंगाल विभाजन 1905 किसके समय हुआ था? तो लॉर्ड कर्जन के समय बंगाल विभाजन हुआ था 1905 वाला। बेलूर का संबंध किससे है? तो बेलूर का संबंध स्वामी रामकृष्ण परमहंस जी से है। जमायत इस्लामी किस देश का राजनीतिक दल है? तो बांग्लादेश का राजनीतिक दल है जिसका नाम है जमायत इस्लामी। प्याज के खाने योग्य भाग कौन सा है? तो रूपांतरित तना ये प्याज के खाने योग्य भाग है। Indian Institute of Sugar Technology कहाँ पर है? तो कानपुर में Indian Institute of Sugar Technology है। लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या है? तो ऑक्सीजन लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण है। भोपाल गैस कांड कब हुआ? तो 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस कांड हुआ था। लीजिए मैंने एक क्वेश्चन पूछा था भैया तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, दो दिसंबर और तीन दिसंबर की रात, दो दिसंबर की रात और तीन दिसंबर के बीच, है ना, तीन दिसंबर ही काउंट किया जाता है, बारह के बाद था क्योंकि। अनुवांशिकता के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? तो ग्रेगर मेंडल ने अनुवांशिकता के नियम का प्रतिपादन किया। तेल और प्राकृतिक गैस ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ है? तो है देहरादून में ओएनजीसी का मुख्यालय है। श्रीरंगपट्टम में अंग्रेजों ने किसको पराजित किया था? तो टीपू सुल्तान को पराजित किया था श्रीरंगपट्टम में। इंसुलिन का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? तो अग्नाशय के अंदर इंसुलिन का निर्माण होता है शरीर के। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन कहलाता है। शंकुल वन कहाँ पाए जाते हैं? तो टैगा प्रदेश में शंकुल वन पाए जाते हैं। गरुड़ कहाँ की वायुसेना है? तो इंडोनेशिया की वायुसेना है गरुड़। संसद पर आतंकी हमला कब हुआ था? तो 13 दिसंबर 2001 की बात है, संसद पर आतंकी हमला हुआ था। गुरथेनिक क्या है? तो पिकासो की एक प्रसिद्ध चित्रकारी जिसका नाम है गुरथेनिक।
सोहनी राग कब गाया जाता है? तो सोहनी राग सुबह का राग है। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज के लेखक कौन है? तो झुम्पा लाहिड़ी ने इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज लिखी है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही रिवीजन करने के लिए। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। एमसीक्यू भी होता है, वन लाइनर भी होता है, करंट अफेयर्स भी होता है, साइंस भी होता है, जीके भी होता है। हमारे चैनल पर आपको सभी चीज़ प्रोवाइड की जाती है। जरूर सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, दोस्तों को वीडियो भेज दीजिए। आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए ये भी बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।